अगर आप टैरो में, Occultt में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आप व्हाट्सएप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि कॉल्स एट टाइम्स मिस हो जाती हैं, लेकिन व्हाट्सएप आप करते हैं तो आपको जवाब ज़रूर मिलता है। और अगर आपका टैरो Occultt में बहुत इंटरेस्ट है लेकिन अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। और इन दोनों के ही लिंक्स यानी कि टैरो सर्टिफिकेशन और वेबिनार के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, फाइनली अगेन जून मंथ में आप दोनों के बीच में क्या रह रहा है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, मून साइन हो या फिर सन साइन हो। तो चलिए जी देखते हैं कि जून मंथ में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। चलिए taurus, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नाइट ऑफ कॉइन्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या जून स्टार्टिंग में आपने एक पॉज लिया हुआ है, आप रुक गए हैं, थम गए हैं और इसके लिए सब taurus के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन नाइट ऑफ कॉइन्स के हिसाब से अगर हम देखें तो हो सकता है कि आप बहुत श्योर होना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि जब तक 100% एक हमें श्योरिटी नहीं मिलेगी, जो हम चाह रहे हैं उसके हिसाब से चीज़ें नहीं होंगी, तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे। तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और डीपर लेवल के लिए टेकिंग नोट्स का कार्ड कहता है जो भी आपके Partner कह रहे हैं, कर रहे हैं, उसका एक मेंटल नोट या फिर कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कॉपी पेन में आप नोट्स बनाते हुए दिख रहे हैं। कहीं you know उनकी अच्छी बातों को भी आप नोट डाउन कर रहे हैं, उनकी गलत बातों को भी आप नोट डाउन कर रहे हैं। तो बहुत एक ऑब्जर्विंग वाली एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं। बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक भी आप चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। एंड मिड जून के लिए ड्रीम्स का कार्ड कहता है कि शायद कुछ ख्वाब आपके मन में हैं Partner को लेकर, Relationship को लेकर या फिर you know इन्हीं चीज़ों को लेकर। लेकिन सरफेस लेवल के लिए डेथ का कार्ड कहता है कि आप थोड़े से या फिर काफ़ी रिजिड होते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कहीं नाइट ऑफ कॉइन्स का कार्ड भी एक ज़िद वाली एनर्जीज़ की बात करता है, एक स्टबन वाली एनर्जीज़ की बात करता है, फिक्सेटेड रिजिड होके चीज़ों को डील करने की बात करता है। और डेथ का कार्ड भी कहीं उन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है। तो कहीं देखिए मिड जून तक या जून मंथ में फिर से मैं कहूँगी कि काफ़ी ज़िद्दी हो रहे हैं, काफ़ी स्टबन हो रहे हैं, कुछ चीज़ों को बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, लेट गो नहीं करना चाह रहे हैं, लेट गो नहीं कर रहे हैं। और कहीं देखिए एंड जून के लिए टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कुछ एंडिंग बिगनिंग्स आप करना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए सरप्राइज का कार्ड कहता है कि एकदम से अनएक्सपेक्टेडली जब आपको उम्मीद नहीं, आपके Partner को उम्मीद नहीं, आप ये एंडिंग बिगनिंग Partner के साथ या तो कन्वे कर रहे हैं या कह रहे हैं, या फिर अगेन मैं कहूँगी कि अनएक्सपेक्टेड तरीके से आप कुछ चीज़ों को एंड करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, एंडिंग बिगनिंग सब taurus के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि अगर कुछ इश्यूज आप दोनों के बीच में रह रहे हैं उनको एंड करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं Partner के साथ, और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि Relationship को किसी लेवल पे एंड करना चाह रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि Relationship एंड हो रहा है या फिर आप ऐसा कर रहे हैं। हमारे मन में बहुत सारे ख्याल आते हैं और डिफरेंट यू नो टाइम पे डिफरेंट हमारा स्टेट ऑफ माइंड होता है। जब Partner के साथ लड़ाई हो जाती है तो फिर अलग स्टेट ऑफ माइंड होता है, जब चीज़ें बड़ी अच्छी होती हैं तो एक बड़ा हम Love केयर महसूस करते हैं तो अलग एक स्टेट ऑफ माइंड होता है। तो देखिए एंड जून में कहीं आपका स्टेट ऑफ माइंड ऐसा रहता हुआ दिख रहा है कि भाई ये जो चीज़ें बवाल कर रही हैं, परेशानी क्रिएट कर रही हैं, इनको एंड करो, नए सिरे से चीज़ों को शुरू करो। और हालाँकि देखिए ये एंडिंग बिगनिंग आपके लिए आसान नहीं हो रही है, डिफ़िकल्ट हो रही है, आप थोड़ा सा नहीं तो काफ़ी इसी एंडिंग बिगनिंग की वजह से परेशान होते हुए दिख रहे हैं। तो ओवरऑल देखिए अगर मैं जून मंथ की एनर्जीज देखूँ तो यहाँ पे ड्रीम्स का कार्ड कहता है कि कुछ ख्वाब आपके हैं लेकिन आप कुछ चीज़ों के लिए कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाह रहे हैं, नहीं करते हुए दिख रहे हैं। और taurus आप होते भी थोड़े से स्टबन और ज़िद्दी हैं, तो कहीं आपका वो वाला फुल फॉर्म जून मंथ में आता हुआ दिख रहा है। आप देखते हैं आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड है क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। कुछ taurus के Partner के लिए हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव हो रहे हैं इन्हीं चीज़ों को लेकर, और कुछ के लिए हो सकता है एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं लेकिन बहुत एक इमोशनली लो वाली एनर्जीज उनकी हैं। बहुत I don't like to use depressing word क्योंकि ये बहुत हैवी वर्ड होता है, लेकिन मतलब अगर आप इसका क्रक्स समझें, इसकी एनर्जी समझें तो बहुत एक मोटिवेटेड नहीं महसूस कर रहे हैं या लो फील कर रहे हैं।
और डीपर लेवल के लिए ड्रामा का कार्ड कहता है जो भी वो फील कर रहे हैं शायद उसी को लेकर एक सीन भी उनकी तरफ से क्रिएट हो रहा है या फिर क्रिएट कर रहे हैं। ड्रामा हम सब जानते हैं, अगर लिटरली हिंदी में देखें नौटंकी, नौटंकी मीन्स मतलब उस चीज़ के लिए बहुत वर्बल होना, ड्रामेटिक तरीके से उस चीज़ को कहना करना, तो इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज भी कहीं मिड जून के लिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आपके partner over enthusiastic, over excited हो रहे हैं चीज़ों को लेकर, या फिर उनका एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट काफ़ी लो रह रहा है, या तो ओवर करेजियसली, ओवर बोल्डली चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर ऐसे करना चाह रहे हैं, यानी कि ओवर करेजियसली चीज़ों को करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए मोटिवेटिंग का कार्ड कहता है कि वो या तो खुद को बहुत ज़्यादा किसी चीज़ के लिए मोटिवेट कर रहे हैं, क्योंकि हमने देखा कि स्टार्टिंग जून में कहीं बहुत उनकी लो, बहुत एक यू नो मूड स्विंग्स वाली एनर्जीज हैं, और हो सकता है वो खुद को ही थोड़ा सा मोटिवेट करके थोड़ा सा बेटर फील करा रहे हैं, या फिर आपको किसी चीज़ के लिए मोटिवेट कर रहे हैं, क्योंकि आपके लिए हमने देखा कि आप बहुत रिजिड, बहुत फिक्सेटेड होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं, तो हो सकता है आपको मोटिवेट कर रहे हों। तो यहाँ पे मोटिवेटिंग का कार्ड सब taurus के Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन कहीं इस तरीके की एनर्जीज मिड जून या जून मंथ के लिए रहती हुई दिख रही हैं। एंड एंड जून के लिए caught and nine of coins के कार्ड कहते हैं कि आपके Partner you know या तो आपको किसी चीज़ में अम, पकड़ रहे हैं, पकड़ रहे हैं इन द सेंस कि होता है ना, या तो आपने कोई झूठ बोला या फिर आपने कोई ऐसी बात उनसे कही जो आप नहीं मेंटेन कर पाए, या you know आपने किसी के साथ फ्लर्ट किया। तो यहाँ पे कॉट का लिटरल मीनिंग हो गया पकड़ना। तो या तो आपके Partner ने आपको किसी चीज़ के लिए पकड़ा या फिर वो खुद पकड़े गए, इन द सेंस अगर वो फ्लर्टिंग कर रहे थे या फिर वो किसी और के साथ कनेक्ट कर रहे थे या कोई भी उन्होंने झूठ बोला, ट्रांसपेरेंसी नहीं मेंटेन करी। अब देखिए अनलिमिटेड चीज़ें होंगी, रह सकती हैं और सब taurus के Partner के लिए डिफर करेगा। यहाँ पे कॉट के लिटरल मीनिंग को देखें, पकड़ना, और ये किसी की भी तरफ से हो सकता है, या तो आपके Partner ने आपको किसी चीज़ के लिए पकड़ा या फिर वो खुद पकड़े गए। एंड इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज नाइन ऑफ कॉइन्स का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा वो इंडिपेंडेंट होकर चीज़ों को करना चाह रहे हैं, यानी कि उनको ऐसा लग सकता है कि भाई उनको बहुत इमोशनल, मेंटल, फिजिकल डिपेंडेंसी आपके ऊपर नहीं रखनी है। और कहीं देखिए स्टार्टिंग जून में क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स के कार्ड में हमने देखा कि वो बहुत इमोशनल हो रहे हैं और उस टाइम पे हो सकता है कि बहुत उनकी एक इमोशनल डिपेंडेंसी आपके ऊपर हो, मेंटल डिपेंडेंसी आपके ऊपर हो, और कहीं एंड जून में वो इसी एनर्जी से खुद को बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं, कहीं यू नो एक बैलेंस अपनी एनर्जीज में लाते हुए दिख रहे हैं, कहीं बहुत सॉर्टेड रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत क्लियर चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं और चीज़ों को एंजॉय करने के मूड में रहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि एंड जून में उनको ऐसा लग सकता है कि बस बहुत हो गया, अब इमोशनल नहीं होना, सेंटिमेंटल नहीं होना, थोड़ा सा प्रैक्टिकल होकर चीज़ों को डील करना है और बहुत ज़्यादा इमोशनली, मेंटली, फिजी-, फिजिकली किसी भी लेवल पे आपके ऊपर डिपेंड नहीं होना है।
या Relationship पे डिपेंड नहीं होना है। और अब देखते हैं taurus की जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है द कवर अप, और ये कार्ड कहता है कि पीछे कुछ इश्यूज अगर आप दोनों के बीच में चल रहे थे तो जून स्टार्टिंग में जैसे होता है ना कि उनको आप बैंडेड लगाना, क्योंकि इस कार्ड में देखिए बैंडेड है लिटरली, तो जैसे होता है कि यहाँ पे चोट लग गई, उसको मलहम लगा रहे हैं, उसको कवर अप भी कर रहे हैं, उसको छुपा भी रहे हैं, उसको हाइड भी कर रहे हैं। तो जो भी इश्यूज आप दोनों के बीच में हुए, अगर आप हर्ट हुए taurus या आपके Partner हर्ट हुए, तो उसको हील करने पे फोकस कर रहे हैं। और हील देखिए एक्चुअली इस कार्ड का मतलब नहीं है, इसका मतलब है कि उसको ढक रहे हैं, उसको छुपा रहे हैं, उसको you know किसी तरीके से इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और कहीं in the process king of coins का कार्ड कहता है कि बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं और इमोशनल सेंटिमेंटल नहीं होना चाह रहे हैं। एंड मिड जून के लिए टेम्परेंस रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक बैलेंस आप दोनों मेंटेन करना चाह रहे हैं, नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। कहीं या तो कोई चीज़ आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए कुछ taurus या फिर उनके Partner के लिए हो सकता है कि ओवर एक्सप्रेसिव हो रहे हैं, ओवर लविंग केयरिंग हो रहे हैं। अब आपके Partner के कार्ड्स अगर मैं देखूँ तो वो थोड़ा सा ड्रामेटिक हो रहे हैं अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस को लेकर। आपके कार्ड्स देखूं तो आप थोड़ा सा बहुत टाइटली किसी चीज़ को पकड़े हुए हैं, थोड़े रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं। तो कार्ड्स के हिसाब से ये चीज़ ओवर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। तो कोई चीज़ या तो ज़रूरत से ज़्यादा या ज़रूरत से कम कर रहे हैं, बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और इसी की वजह से ट्रबल्स अहेड का कार्ड कहता है आप लोगों के बीच में इश्यूज चल रहे हैं, और इसी की वजह से ट्रबल्स अहेड का कार्ड कहता है कि आगे चलकर मुश्किलें, आगे चलकर प्रॉब्लम्स रह सकती हैं। एंड एंड जून के लिए happy days ahead and six of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं कि आप दोनों ही डीपर लेवल के लिए चीज़ों को सॉर्ट आउट करना चाह रहे हैं। कहीं you know एक इस Relationship के लिए हैप्पीनेस जॉय चाह रहे हैं। हैप्पी डेज अहेड मतलब एक दूसरे के साथ एक बहुत ही खुशहाल फ्यूचर चाहते हुए दिख रहे हैं। और सरफेस लेवल के लिए सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है इन्हीं चीज़ों को लेकर काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, और जो भी पुराने दिन एक दूसरे के साथ बिताए उनको याद कर रहे हैं, उनका वास्ता देते हुए इस Relationship में चीज़ों को डील कर रहे हैं। या कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पास से कोई इंसान आप दोनों या आप दोनों की लाइफ में आ सकता है, या फिर से मैं कहूँगी आप दोनों जो पास्ट में एक दूसरे के साथ टाइम बिताया उसके बारे में सोच रहे हैं, उस पर फोकस कर रहे हैं। तो ये था taurus आप लोगों के लिए जून 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।